अस्सलाम वालेकुम भाई, मेरा नाम है Zorain और आप देख रहे हो Zoraintech। आज की वीडियो बनाने के लिए मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था यार। मेरे पास एक अलादीन का चिराग आ चुका है और वो चिराग मैं आप लोगों के साथ शेयर करने लगा हूँ। मैं आज आप लोगों को एक ऐसी यूनिक fiverr की एक्सटेंशन बताने वाला हूँ जिससे आपकी गिग हंड्रेड परसेंट रैंक होने वाली है। यार वो एक्सटेंशन इतनी कमाल की होने वाली है, वो एक्सटेंशन आप लोगों को टाइटल भी जनरेट करके देगी, आप लोगों को कीवर्ड्स भी बताएगी जिस पर आप लोगों की गिग रैंक हो सकती है और बहुत ज़्यादा अमेजिंग एक्सटेंशन होने वाली है। लेकिन वो आप लोगों ने डाउनलोड कहाँ से करनी है और क्या ये फ्री है या फिर ये प्रो है? यार बिल्कुल ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है और आप लोग इसको फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हो। जी हाँ, आप इसका प्रीमियम प्लान भी खरीद सकते हो, लेकिन मैंने इसको फ्री में यूज़ किया और मेरी एक गिग को मैंने काफ़ी ज़्यादा रैंक किया और उस पर मुझे ऑर्डर्स भी मिलना स्टार्ट हो गए। जी हाँ बिल्कुल ये फ्री ऑफ कॉस्ट है क्योंकि मैं आप लोगों के साथ ऐसी कोई भी चीज़ शेयर नहीं करता जिसमें आप लोगों की इन्वेस्टमेंट हो, क्योंकि यार आप लोग बिगनर हो और आप स्टार्ट लेना चाहते हो। जो लेवल टू, लेवल वन या ऑपरेटेड सेलर हैं, ये प्रीमियम प्लान उनके लिए होते हैं क्योंकि वो उस चीज़ से अर्न कर रहे होते हैं, लेकिन आप लोग इससे कोई अर्निंग नहीं कर रहे, तो ये आप लोगों के लिए फ्री होने वाली है और बहुत ज़्यादा अमेजिंग ये होने वाली है। आप लोग बताइएगा मुझे ये एक्सटेंशन कैसी है, कमेंट में मुझे लाजमी बताइएगा। पहले जो प्रोसेस है, आप लोगों ने इसको डाउनलोड कैसे करना है, इसकी सेटिंग कैसे करनी है, किस तरह इसको सेटअप करना है, कंप्लीट मेथड आप लोगों को बताने वाला हूँ। स्क्रीन की तरफ चलते हैं। भाई ये वेबसाइट है कुछ सेंटेक्सीमोस इस तरह के नाम की। आपने जस्ट इस वेबसाइट पर आ जाना है और यहाँ पर लिखा हुआ है क्रोम एक्सटेंशन, आपने डिस्कवर पर क्लिक करना है या आप लोगों के लिए आएगा fiverr मेट पर। यहाँ पर लिखा हुआ है ट्राई फॉर फ्री। जब आप ट्राई फॉर फ्री पर क्लिक करोगे आप लोगों को ये कुछ इस तरह का पेज दिखाएगा। आपने दोबारा से ट्राई फॉर फ्री पर क्लिक करना है और आप लोगों ने यहाँ से इस एक्सटेंशन को ऐड कर लेना है। एक्सटेंशन को ऐड करने के बाद आप लोगों ने इसका अकाउंट सेटअप कर लेना है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस होता है। मैं पहले आप लोगों को इसके लिमिटेशंस दिखा देता हूँ। अगर आप यहाँ पर लिमिटेशंस देखें तो यहाँ पर ये इसके कुछ फीचर्स हैं जो आपको प्रीमियम में मिलेंगे, और अगर आप यहाँ पर सेटिंग्स में आते हैं तो आपने इसके सेटिंग्स में से इस मैजिक मेन्यू को, गिग सेवर को, कीवर्ड एक्सप्लोरर को और ये मोस्ट व्यूड कीवर्ड्स को इनेबल कर लेना। जो डिसेबल है ये बाय डिफॉल्ट होते हैं, आपने इसकी सेटिंग को बिल्कुल भी नहीं छेड़ना। अगर आप इसका प्रीमियम प्लान परचेस करते हैं तो उसका लिंक भी मैं लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उससे आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा जो है वो और आसानी हो जाएगी। लेकिन मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि आप अभी इसका कोई प्रीमियम प्लान नहीं परचेस कीजिएगा, आप जस्ट इसको फ्री यूज़ करके देखें और आप देखिएगा आपकी गिग हंड्रेड परसेंट रैंक होने वाली है। जस्ट ये है कि मेथड को आपने फॉलो करना है। एक्सटेंशन कॉपी हो गई। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ये एक्सटेंशन करती क्या है। भाई ये देखें मेरा ये fiverr का डैशबोर्ड है और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ वर्डप्रेस पर। जैसे ही मैंने वर्डप्रेस पर क्लिक किया अब इस एक्सटेंशन का काम स्टार्ट हो गया। तो अगर आप यहाँ पर देखें मेरे पास आ गया है fiverr मेटा मेन्यू और ये वर्किंग में है। यहाँ पर अगर आप देखें प्लस का आइकन आ चुका है, यहाँ पर डाउनलोड का आ चुका है और यहाँ पर इस तरह की कुछ चीज़ें आ चुकी हैं। बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट वाली होने वाली है, ज़रा देखिएगा इसमें होता क्या है। अब ये जो कीवर्ड जनरेट हो रहे हैं ये वो कीवर्ड्स हैं जो लोगों ने ज़्यादा यूज़ किए हुए हैं। अभी ज़रा इसको फाइनल होने दें, ये फाइनल हो चुका है। अब आप देखें WooCommerce, WooCommerce, WordPress blog, WordPress blog, E commerce website, website, redesign, redesign websites, ये वो कीवर्ड्स हैं जो बहुत ज़्यादा इस पेज पर यूज़ हो रहे हैं। मतलब कि वर्डप्रेस के कीवर्ड पर ये वाले कीवर्ड्स यूज़ हो रहे हैं, अपने लोगों ने इसको यूज़ किया हुआ है। अगर आप यहाँ पर आए, मैं चाहता हूँ इस गिग को कॉपी करना, मैं इनके जैसी कुछ गिग बनाना चाहता हूँ क्योंकि ये लेवल 1 है, मैं बिगनर हूँ, मैं इनको कॉपी कर लूँगा, थंबनेल वगैरह चेंज कर लूँगा, कुछ चीज़ें इनसे मैं मैच कर लूँगा। तो यहाँ पर देखिए इनकी मुझे यहाँ पर शो हो रही है गिग रेटिंग, यहाँ पर शो हो रही है गिग फेवरेट्स, इनको एक बंदे ने फेवरेट में ऐड किया हुआ है, इसकी 11 रेटिंग है। और ऑर्डर इन क्यों, ये आप लोगों को प्रीमियम परचेज करना पड़ेगा, फिर ये आपको यहाँ पर शो होंगे। अब एक और चीज़, पहले जो मेरी एक्सटेंशन थी उसमें मुझे एक एक करके कीवर्ड को कॉपी पेस्ट करना होता था, लेकिन यहाँ पर अगर मैं कॉपी टैग्स पर क्लिक करूँगा तो ये सारे टैग्स किसी भी गिग के मैं लेना चाहता हूँ तो वो सारे एकदम कॉपी हो जाएंगे। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर Notepade में अगर मैं चाहूँ तो देखिए मेरे सारे कीवर्ड इस तरह से कॉपी पेस्ट हो जाएंगे जस्ट एक क्लिक से। लेकिन इसका एक और कमाल का फीचर जो होने वाला है वो होने वाला है यार fiverr मेटा मेन्यू। यहाँ पर मैंने fiverr मेटा मेन्यू पर क्लिक किया तो यहाँ पर देखें आपके पास 5 ऑप्शंस शो हो गए। ये लिखा हुआ सजेस्टेड कीवर्ड्स, इसमें 0 आ रहा है, जब 1 आए तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको बता देगा कि आपने सजेस्टेड कीवर्ड कौन से यूज़ करने हैं। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग चीज़ ये देखें, गिग टाइटल्स। अगर मैं यहाँ से इस गिग टाइटल्स पर क्लिक करता हूँ तो देखिए ये गिग टाइटल्स की एक मुझे CSV file मिल गई है एक्सेल शीट में। मैं इसको ओपन करता हूँ और आपको दिखाता हूँ क्या रिजल्ट्स आने वाले हैं। यार ये देखें, इसने मुझे सारी गिग्स के टाइटल, जितने भी टाइटल यूज़ हो रहे हैं वो सारे मुझे जनरेट करके एक, अब मुझे यहाँ जाके बार बार देखना पड़ रहा था कि भाई कौन सा टाइटल है, कौन सा लेवल है, लेकिन नहीं, इस एक्सटेंशन ने आपका काम आसान कर दिया। यहाँ पर आप देखें ये वाला जो टाइटल है इसके आगे लिखा हुआ है लेवल 1, मीन्स के ये लेवल 1 का टाइटल है। ये लिखा हुआ है प्रो, मीन्स के ये प्रो का है, ये टॉप रेटेड का टाइटल है, ये लेवल 2 का। इस तरह आप सारे टाइटल्स को देख लोगे। अब आपने इसमें से अपना टाइटल कैसे बनाना है, इसमें से देखो आपको कौन सा अट्रैक्टिव लग रहा है, जो भी अट्रैक्टिव लग रहा है आप इसमें से 3-4 टाइटल्स को मिला के एक टाइटल जनरेट कर सकते हो और वो बहुत अमेजिंग सा टाइटल होने वाला है। शर्त यह है कि आप लोगों ने इन कीवर्ड्स को लाजमी टारगेट करना है। सारे कीवर्ड्स तो यकीनन टारगेट नहीं हो सकते, तो आप लोगों ने 1 बाय 1 या फिर 5 कीवर्ड्स या फिर 6 कीवर्ड्स को टारगेट कर लेना है। अब आपको मैं एक टाइटल से एग्जाम्पल दे देता हूँ। देखिए लिखा हुआ है रिस्पॉन्सिव वर्डप्रेस वेबसाइट, एक कीवर्ड हो गया, रिस्पॉन्सिव वर्डप्रेस 2 कीवर्ड हो गया, वर्डप्रेस वेबसाइट 3 कीवर्ड हो गए, एलिमेंटर प्रो 4 हो गए, responsive WordPress website with Elementor Pro ये 5 हो गए। इस तरह के इसने कीवर्ड को मैशअप किया हुआ है कीवर्ड का, और काफ़ी ज़्यादा इसमें से एक ही टाइटल में कीवर्ड बन रहे हैं। तो आप इस टाइटल को भी कॉपी पेस्ट कर सकते हो। मीन्स कि आपको लेवल 2 प्रो और टॉप रेटेड लोगों के टाइटल्स वगैरह शो हो गए कि आप अपने टाइटल्स किस तरह बना सकते हो fiverr gig को रैंक करवाने के लिए। अब आ जाती है गिग लिंक्स के बारी। तो यहाँ पर आप लोग देखें, यहाँ पर लिखा हुआ है 48 में यहाँ से गिग लिंक्स को क्लिक करता हूँ और अब मैं ज़रा इसको ओपन करूँगा तो मेरे पास एक और एक्साइटमेंट वाले रिजल्ट्स आने वाले हैं। देखें मैंने इसको ओपन किया, यहाँ पर मुझे हर गिग के लिंक्स मिल गए कि उन्होंने URL में क्या लिखा हुआ है। यार अक्सर ऐसा होता है कि अगर हम कोई भी, जैसे कि मैं आप लोगों को एग्जाम्पल से समझाता हूँ, मैंने इस गिग को ओपन किया, अब आप देखें इनका एक ये URL है, डिज़ाइन और रीडिज़ाइन योर वेबसाइट। अब देखें ये टाइटल था इनका, पहली जो गिग का टाइटल था वो था डिज़ाइन और रीडिज़ाइन योर वेबसाइट, लेकिन अब जो इनका टाइटल है देखें redesign your website and provide maintenance support.
और इनको ऑर्डर नाइन ऑर्डर्स इन क्यू हैं। तो ये कैसे, अब आपके पास आपने इसका अंदाज़ा कैसे लगाना है, अब आपको एक एक गिग को ओपन करके देखना पड़ रहा था, तो आपने ऐसा नहीं करना, आपने जस्ट एक्सेल शीट में जाना है, यहाँ आप लोगों को बता देगा कि भाई यहाँ पे लोगों ने पहले टाइटल क्या रखा हुआ था। देखें डिज़ाइन और रीडिज़ाइन योर वेबसाइट, ये वही है जो मैंने गिग आप लोगों को खोल के दी। ये देखें डिज़ाइन और रीडिज़ाइन योर वेबसाइट यहाँ पर ऑटोमेटिक आ गया। दूसरी एक्सेल शीट में अगर आप जाएँ तो यहाँ पर उसका जो है वो टाइटल मिल जाएगा आप लोगों को। मीन्स के मेहनत की तो ज़रूरत ही नहीं है यार, टोटल काम आसान हो चुका है। तो भाई यार रुक जाओ, सच बताना आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो, मेरी इस स्ट्रगल पर, मेरी इस रिसर्च पर, इस वीडियो पर एक लाइक तो बनता है, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। इस तरह के टिप्स ट्रिक्स मैं आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। वीडियो बहुत ज़्यादा अमेजिंग थी, मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी। मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।